दरसल नेता प्रतिपक्ष रामेश्वर डूडी पर पिछले शुक्रवार को लगे आरोपों के चलते आज डूडी अपनी बात कहना चाते थे उन्हें थोड़ा समय भी दिया गया लेकिन डूडी को यह समय कम लगा और कॉंग्रेस नेता अपने प्रतिपक्ष के नेता को बजट बहस में अपना जवाब दिया उन्होंने बजट के साथ कुछ और गोशनाओं का एलान भी आज कर दिया मुख्यमंत्री वसंदरा राजे ने प्रदेश के विकास और कल्यान कारी बजट की बात कहते वे कहा कि अब सरकार कॉंस्टेबल्स के 6,000 पदों का सुजन करेगी दूसरी और भरतियों के साथ ही मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि सरकार किसानों का भी पूरा ध्यान रख रही है मुख्यमंत्री ने प्रदेश में स्टार्ट अप को प्रोटसाहित करने के लिए 500 करोड रुपे का भामाशा फंड स्रजित करने की बात भी कही इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि नाबालिक बच्चीयों के साथ दुशकर्म के आरोपियों को मुख्यमंत्री वसुनरा राजे ने CRPC Act का विवादित जो अध्यादेश था उसको भी वापस लेने का एलान करते वे कहा कि कॉंग्रेस की सरकार ने भले ही इमर्जेंसी का काला अध्यादेश में जोड़ा हो लेकिन मौझूदा सरकार CRPC के विवादित एक्ट को वापस ले रही है सरकार की तरफ से सलेक्ट कमिटी को भेजे गए विवादित अध्यादेश को वापस लेने का एलान तो कर दिया गया लेकिन इसके लिए अभी विधाई प्रक्रिया किया जाना बाकी है विदान सभा में इसके लिए प्रस्ताव आएगा और उसकी मंजूरी के बाद ही ये अध्यादेश वापस हो सकेगा उधर कॉंग्रेस का कहना है कि कॉंग्रेस के संगर्श और जनता की आवाज के कारण ही सरकार को ये अध्यादेश वापस लेने पर मजबूर होना पड़ा है सब क्रेडिट लेने की होड में जूटे हैं लेकिन सवाल ये है कि क्या कल जब सुबह 11 बजे विदान सभा की कारवाई शुरू होगी तब डैडलोग खत्म हो पाएगा पराजस्तान की भारती जनता पार्टी के अंदर फुप्चुनाओं की पराजय के बाद मंधन का दौर शुरू है आज बोर्ड और निगम चैर्मेंस जिला प्रमुप और भारती जनता पार्टी के अंदर फुप्चुनाओं परिणाम पराजय के बाद एक नई तरह के रणनेती पर भी खास्ता और पर मंधन हो रहा है वी सतीश, अशोक परणामी और चंदर शेकर इस मंधन में जूटे हैं और ये भी देख रहा है कि किस सियासी नियुक्ती प्राप्त नेता ने पिछले एक साल के अंदर के अंदर कितना प्रभावी काम अपने समाज में किया है अपने छेतर में किया है और जो उन्हें पत प उम्मेदारी भी दी जा सकती है अगले दस दिनों के प्लान के तहट उनसे संपूर कारियोजना मांगी गई है केवल बोड और निगम के अद्धिक्षों और जिलाप्रमुखों के साथ नहीं बलकि भारती जनता पार्टी का प्रदेश संगठन नहतर बीजेपी के विधायक चेतर से जुड़े जन्परतिनी दियों पर खास तोर से उन चेतरों पर विशेश तोर पर फोकस रहेगा जहां पार्टी खुद को कमजोर महसूस कर रही है व्यावर गैस सिलेंडर दुखांती का मामला पिडित परिवारों से मिलने पहुचे PCC Chief सचिन पाइलेट मुआवजे को बढ़ाने और पिडित परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी की उठाई मांग आवर गैस सिलेंडर दुखांती का मामले में PCC Chief सचिन पाइलेट आज ब्यावर पहुचे पाइलेट ने यहाँ घटना इसकल का जाजा लिया और बाद में सरकार से मांग की कि इस हाथसे में मौत का शिकार हुए पिडित परिवारों को 5-5 लाक रुपे की साहताराशी और परिवार में से किसी एक को सरकारी नौकरी की जोशना की जाए इस दौरान प्रिशाशन द्वारा चलाएगे बचा और रहत अभियान पर भी पाइलेट ने सवाल खड़े किये पाइलेट ने यहाँ पीडिक परिवारों से भी मुलाकात की और उनका दुख बाटते हुए उन्हें आजवस्त किया कि दुख की इस घड़ी में कॉंग्रेस उनके साथ है पाइलेट ने रेस्क्य ओपरेशन को भी आरोपों के घेरे में खड़ा किया है पाइलेट का आरोप है कि इस पूरे मामले की जाच करवाई जानी चाहिए जान गांदी नगर रेल्वे इस्ट्रे Cashं को महिलां की बड़ाओ देने के लिए एक नई आ है जा रेलवे जेपुर मंडल ने गांदी नगर रेलवे इस्ट्रे форм को सम्खुन रूप से महिला संचित इस्ट्रेशन बना है पर करीब 40 मैलाएं करमचारी होगी जहाँ इस्टेशन पर अब स्टेशन मास्टर्ष से लेकर फॉस्ट मातक करजीमा महीला वींग क्या तॉम होगा वह इस महीला विंग की स्टेशन का उतरपसी वेलर के मापरबंध डीपी सिंग निया अच्भारम किया इसके बाद रेलवे के इस करम से गांधी नगर इस्टेशन का देश का पहला माईला इस्टेशन बन गया हालांकि मुंबोई का माटू का इस्टेशन भी पहला माईला इस्टेशन है लेकिन उप नगरी होने से उसके यह दरजानी मिल वाया इसलिए गांदी नगर एलो एस्टेसन को माहिलाओं के हातों पूपना एक बार फिर दस्ता आता है कि माहिलाओं कि तुझे कम नहीं है को आज ACB की बिलवडा विशेश साखा ने 7000 रुपे की रिश्वत लेते रंगया तो गिरपतार किया ये रिश्वत रासी 25 समिती के विकास अधिकारी ने अपने अधिनस गांद सेवक करमचारी से मांगी थी मान नरेगा की 157000 रुपे के बिलपास करने के एवज में मांगी गई 10,000 रुपे की रासी में से 3000 रुपे की रासी तो सत्यापन के दोरानी दे दी गई थी आज विशेश साखा की बिलवाडा टीम ने 25 समिती में एक जाल बिछा कर विकास अधिकारी को रंगे आतों गिरफतार किया विकास अधिकारी को एसीबी टीम अपने साथ बिलवाडा ले आई केंद्री मत्री पीपी चौधरी जब भी जोगतूर आते हैं तो जन सुनवाड करना नहीं बूलते हैं बले टाइम कम हो मगर जब भी सुनते हैं जनता की समयशाओ को तुम करके उनको निप्टानी की कोशिश भी करते हैं केंद्री विदी राजे मंत्री पीपी चौधरी ने आज अपने प्रवाद के दुराल अपने निवास पर जन सुनवाई की जहां पाली, विलाडा, ओसिया, वुपाल करके अलाबा विभिन ग्रामी चित्रस आये लोगों ने अपने अपनी समश्याओं बताई यह कोई पहला मोका नहीं था जब किंद्री मत्री पीपी चौधरी अपने निवास पर जन सुनवाई कर रहे थे इससे पहले जब भी जोथपूर आते हैं या पाली जाते हैं वा जन सुनवाई करते हैं अब देखना कि आने वाले समय के अंदर यही जो जनता है वो किस तरह से पीपी चौधरी ता सास दीजिए मानब जीवन में रासाइनेक उत्पादों से बढ़ती चुनोतियों को कम करने और पाधप आधारित उत्पादों के अधिकादिक उपियों को लेकर उद्यापूर मेर इंटरनेशनल कॉंगरेस का आगाज हुआ इंडियन सोसाइटी औफ केमिस्ट एंड बायोलोजिस्ट अमेरिकी संस्ता अंतररास्ती सोसाइटी पोर फाइटो कॉस्मेटिक साइंस और सुखाडिय विश्विध्याले के साजे में आज इंटरनेशनल कॉंग्रेस का आगाज हुआ देश बिदेश से आये करीब 150 से जादा विशेविशेशग्य और बैग्यान एक इस कॉंग्रेस में शामिल हो रहे हैं आयोजन समिती के अद्यक्ष एसडी प्रोईत ने बताया कि इस का रिशाला में अमेरिका, इसराइल, थाइलेंड, इरान, एजिप्ट, मलेशिया और कुबेट से आये वेग्यानिक बिदि विशेव पर अपनी राय रख रहे हैं जाग रुपता टै करेंगे पत्नी का सम निकाला जा चुका है लेकिन पती का पता नहीं चल सका है लूनकर्ण सर पुलिस मोके पर है कौशिस की जारी कुछ पता चल सके दिग्गी खासी बड़ी बताई जा रही है और अंधिरा होने के चलते भी कुछ दिक्कत आ रही है उलायत के बोलासर में आज 11,000 केवी विदुत लाइन की चपेट में आने से यूवत की हुई मोत परिजनों ने मोशरी के आगे लगाया दढ़नार रोड पर लगाया जाम 25,000,000 मोवजे, सरकारी, नोकरी और जिम्मेवार, डिस्कोम, अधिकारी को सस्पेंड करने की कर रहे हैं मांग बाजपा जिला देख सत्य प्रकासाचारी है, महामंत्री, मोहन सुराना के नेतरतों में सकारात्मक वारता का दोर जारी विदूत निगम के अधिकारी भी पहुंचे मोके पर विदूत निगम से 5,000,000,000 मोवजा देने पर बनी सहमती लेकिन परीजन कर रहे हैं 25,000,000,000 मोवजे, सरकारी, नोकरी और जिम्मेवार अधिकारी को सस्पेंड करने की मांग फिलाल सकारात्मक वारता का दोर जारी है तो वहीं जिम्मेवार निगम के अधिकारी को भी सस्पेंड किया जा सकता है नुगपुर जिले में बिच्छवडा थाने के एक मैला हैड कॉस्टेबल ने ततकालिन थाना अधिकारी पा दुश कर्म का आरोब लगाया है पिड़ता ने गुजरात के शामला जी तहने में मामले की रिपोर्ट दी है और इस लापरवाही के चलते ठर्मल की यूनिट साथ के कॉल मिल में लग गई आग। जिल में आग लगे उनिट पाँच और शे के स्वेच यार्ड में ब्लास्ट हुआ। समय रहते दमकल की दो गाड़िया मौके पर पहुंची बिना किसी के हताहत हुए आग पर काबू पाने से बड़े नुक्सान को ठाल दिया गया। थर्मल प्रिशासन ने पूरी तरह से मामने को दवाने की कोसेश की लेकिन सामने आया कि एकुसल्टी कर्स्रमिट उस वक्त काम कर रहे थे। कहीं न कहीं बड़ी लापरवाई और खामी के चलते ये घटना गटी है। थर्मल की 5 और 6 यूनिक जिसके बाद पूरी तरह से क्रिप्ट हो गई। कैई घंटों तक दौना यूनिक बंद रही है। ऐसी कैई बड़ी लापरवाई ही हो के चलते कोटा थर्मल में कैई बड़े हाथ से भीते समय में हुए है। लेकिन बाबजूगिस के थर्मल प्रिसासन किसी भी तरह से गंभीर नहीं होता दिख रहा है। मानो थर्मल एड्मिस्क्रिशन को किसी बड़े हाथ से का इंतिजार है। बारात में डीजे बजाने की बात को लेकर दो समुदाय में उपसे तनाओ का मामला 24 गंटे बाद इंटरनेट सेवा हुई बाहाल हालात हुए सामानने। सांती विवस्ता बनाय रखने के लिए लोगों से समझाईज की गई। साथी पुरे 24 गंटे बाद आज शाम पाँज बजे टोंक शाहर में इंटरनेट सेवा चालू कर दी गई। साथी लोगों से अपील की गई कि अफवाओं पर ध्यान ना दे। जी राजस्तान न्यूज भी अपने दर्सकों से अपील करता है कि किसी भी तरह की अफवाओं पर ध्यान नहीं दें। आपकी सुरक्षा के लिए पुलिस और परसासन के दिकारी पूरी तरह से मुस्तेद हैं। एक शहीद परिवार 16 सालों तक शहीद परतिमा लगाने के लिए ग्राम पंचाय से जमीन मांगता रहा। लेकिन बार-बार चक्कर लगाने के बाद भी जब जमीन नहीं मिली तो आज आखिरकार 16 पूर्णे तिथी पर शहीद परिवार ने अपने एक खेत में शहीद परतिमा लगा दी। आलांकि इसके लिए सेनिक कल्यान बोर्ड के अध्यक्स प्रेम सिंग बाज़ोर ने ही रास्ता सुझाया लेकिन शहीद के परिवारों को भी मुर्ति के जगे के लिए चक्कर काटने पड़े ये वास्ता में एक पीडा की बात है। बेटे डॉक्टर विक्रम ताद सबसे छोटी बेटी प्रेंका ने किया। इस मौके में सांसर संतों से लावति ने विरांगना इंद्रा देवी सहीद परिवार के अन्य सदश्यों का सम्मान किया। साथ ही कहा कि जुन-जुनु वीरों की धरती है। इसके अलावा नोंने कहा कि परदार मंतरी ने जुन-जुनु को सैनिक स्कूल की एक बड़ी सौगात दी है। अस्पदाल परिशर में धरले से चल रहा है अंद्र विश्वास का खेल। परिशर में मरीज पर उपरी हवा होने का लेकर किये जा रहे हैं जहर भूंक। अस्पदाल प्रशाशन और इस्टाब मुख दर्सक बन कर देख रहा। बांगण अस्पदाल में एक इवक को परिशन इलाज के लिए भरती कराते हैं। लेकिन गाओं के लोगों ने उपरी हवा की चपेट में आने की वज़ा से तव्यत खराब होना बताया। बस फिर क्या था। चिंतित परिशन अपने बेटे की सलामती के लिए कथित भोपे को लेकर बांगण अस्पदाल पहुँच गए। परिशन में इस्तित भोन्याजी के मंदर पर भोपा आया और परिशनों को अपने सामने बिठा दिया। नारेल के साथ धूबत्ती और बेवकुप बनाने के लिए मंत्र बोलना सुरू किया। हाथ में धागा लेकर जलती लौपर साथ भार घुमाया और परिश लोगोदी दिया। कि मरीज के बांद रेना ठीक हो जाएगा। भोपा यही नहीं रुखा। बकाईदा मरीज को वाड से बाहर बुलाया और ट्रमा वाड के बाहर लेटा कर निम के पेड़ के टहनी और पत्तों से जारफो करना सुरू कर दिया। अखिर कब जागेगा श्पताल प्रशाशन और परिशर में जोला हसाब डॉक्टर और भोपों का प्रविश होगा बंद। बाड मेर मेर में आपकर विभाग की बड़ी कारवाई नेसनल हाईवे नमर 68 पर 28 लाकी सराप की बरमत वहीं ट्रक चालक वह खलाशी को भी किया गिरफतार। आपकरी की टीम ने उसका पीचा करते हुए जाखडों की ढाणी के पास अवैसराप से बड़े कंटेनर के साथ चालक और खलाशी को भी प्रिफतार कर लिया हाला कि आपकर विभाग द्वारा कंटेनर की तलासी लिए इसमें करीब 1200 पेटी अरुना चल परदेश नेमिर सरा आप पाएगी जिसकी मार्केट कीमत चरी 50 लाग विपए तक की बताई जा रही है फिलाल आपकर विभाग इस जाँच में उटाएगी है सराप कहां से आई थी और किसको जानी थी और ये किस ग्रों को दोरा मंगवाई गई थी किसानों ने अपनी मांग को लेकर इंदरुनी पार्क से क्लेक्टेट तक निकाली रेली क्लेक्टेट के मुखे दौर पर दो घंटे तक किया विरोध परदर्सन करते रहे और फिर उसके बाद या अपन मुखे दौर पर ही सस्पा कर दिया किसानों की मुखे मांग है कि फसल बिमा क्लेम जो बकायच चल रहे उसका तुर्ण बुक्तान क्या जै किसानों की लाबकारी पिसल है उसका समरतन मुले को अशित क्या जै तो आदा नरेगा को क्हेती से जोड़ा जै शादी की खुशिया बदली मातम में शादी समारों में हिसा लेकर रोटरी कार टकराई पेड़ से सड़क आसे में दो लोगों की हुई मोत पाज लोग हुए गंबीर रूप से घायल साधुल शहर संग्रिय मारग पर गाम किशिंपुरा के पास यह आद्सा इतना ब्यानिक था की कार के पर खचे उड़ गए और कार में सवार कुछ युवक बाहर सड़क पर गिर गए इस मारग से निकल रहे अन्य भाहनों में सवार लोगोंने बाकी गहलों को बड़ी मुश्किल से बाहर निकाला मारे के दोनों युवक आपस में जीजा साला थे सड़क असे के शिकार सभी युवक हर्याना में शादी समारों से लोटकर साद्वुशर के पास गाम खिच्रा वाली में आज होने वाली शादी में शरीक होने के लिए पहुँचे थे मर्तकों के शवों का पोश्मार्टम करवाकर उन्हें परजिनों को सुप दिया गया और गमगीन महोल में अंतिन सिस्थार कर दिया गया वहीं तिनों काहलों का शिरीकंगानगर के सरकारी अस्थाल में इलाज चल रहा है चित्रगर दिले के निम्बा एडा में कपड़ा व्यवसाई से 50 लाग रुपे की रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी देने के आरोपी को निम्बा एडा कोतवाली धाना पुलिस ने गरभदार कर लिया है चित्तोगर दिलेगे निम्बाडा कोतवाली धाना छेत्रमा रहने वाले कपड़ा व्योसाई छोटे खांसे मोबाइल पर पहले मैसेज बेज़ कर और बाद में कॉल कर पसूली के रूप में 50 लाग रुपए नहीं देने पर जान से मारने की धमकी देने वाले आरोपी असपा अब देखने वाली बात यह होगी कि पुलिस रंगडारी मांगने वालों के खिलाब क्या कारवाई करती है जालोर का बागोडा कस्बा आज पूरीतर राबंद, SDM को अटाने की मांग को लेकर किसानों का धन्ना राज जारी, खनन से जुड़ा है मामला जालोर जिले के बागोडा कस्बा आज किसानों के आवाण पर पूरीतर राबंद, कई दिनों से किसान उखन मुख्याले के आगे धन्ने पर बैटे हैं, SDM हटाने की मांग को लेकर किसान धन्ना दे रहे हैं गोज साला की टेक्टर और टोली खनन से जुड़े मामले में जब्त कर डेडला की पेलंटी, SDM की कारवाई द्वारा लगई गई थी, जिस मामले में किसानों में आक्रोस है, किसानों उखन मुख्याले के आगे धन्ना शुरू कर SDM को अठाने की मांग की, जिस पर आज किस जिस पर किसानों ने अपनी मांगे रखी और मांगे पूरी नहीं होने पर उग्र आंदोलंद की चेताउनी दी